पंजाब में विदान सावचुनाओं के नतीजे घोशित हो रहा है इस बार पंजाब में कॉंग्रेस की बड़ी हार हो रही है पार्टी की स्थिति ऐसी है कि वो भी सीटों की नीचे सिमट सकती है वही सबसे बड़ा जटका कॉंग्रेस के प्रदेश प्रधान नौजो सिंग सिद्धू को लगा है अमरिस सरे इस्टे सीट से नौजो सिद्धू तीसरे नंबर पर हैं वही सिद्धू ने पंजाब में हार भी माल ली है इसके साथ ही पंजाब कॉंग्रेस में हलचल तीज हो खबर के मताबिक चरणजी सिंग चन्नी ने एक अलिक बैठक बुलाई है अला कि सियम चन्नी भी दोनों सीटों से चनौजों हार गये हैं पंजाब में कॉंग्रेस का सूपरा साप हो गया है ऐसे मिसहार के लिए पार्टी हैकमान सिद्धू पर गाज गिरा सकती है इसके संक सिद्धू के उपर ही उठ रहा है और पार्टी के निता हार का सारा ठीकरा सिद्धू के उपर फोड़ने को तयार है इसके शुरुवाद विधान सब चुनाओ के बाद हो गई थी जब पार्टी के सांसद और निता सिद्धू की कारशायली पर सवाल उठाने लगे थे वही को फायदे के बजाए नुकसान होता दिख रहा है वहीं राज में सिद्धू और कैप्टन के बीच खुली जंग का असर भी देखने को मिला है इसके अलावा कॉंग्रेस ने चिनाव से ठीक पहले चन्नी को सीम उमिदबार घोशित किया इसके बाद सिद्धू एक बार फिर प मान मान लिया और उन्होंने पंजाब कॉंग्रेस कमिटी अध्धक्ष नजो सिंग सिद्धू पर जम कर हमला बोला अमरिंदर सिंग का कहना था कि नजो सिंग सिद्धू के पाकिस्तान के प्रधानमंतरी इमरान खान से अच्छी संबंध है और वो उनके लिए काम करते हैं इसके बाद प्रदेश में कॉंग्रेस बुरी तरह घिर गई और हालात ऐसे हो गए हैं कि सत्ताधारी पार्टी 20 सीटों के नीचे ही सिमट्टी हुई दिखाए दे रही है। बीरो रिपोर्ट, OMH News और भी वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं